बारिश तो यह पूरा हफ्ता दिखा रहा है ना चलिए फिर पहले ही हम अपना इंतिजाम कर लेते हैं सबसे पहले मैंने यह प्यास को अच्छी तरह से दो कर बीच में से कट कर लिया अब मैं फोक की साइटा से इसके सारे स्लाइसिस अलग कर रहे हूं यह देखिए अलग हो और एक साही पर मैंने पेम में तेल आप घी कुछ भी ले सकते हो गर्म होने के लिए रख दिया इसमें मैंने हींग डाली है अब मैं सरसो डालूंगी यह देखिए सरसो को थोड़ा सा भूगना है जब तक यह थोड़ी सी अवाज ना करना आ जाए और फिर इसके बीच मैं ह बारी मिरच, हल्दी, लाल मिरच यह दोनों डालूंगी यह देखिए यह सब बच्चों के फेवरेट बड़ों के भी फेवरेट होने वाले हैं आप जरूर देखिए और यह देखिए इसके में मैंने अलू डाल दिया बॉयल यह पूरा त्यार हो गया अब मैं आलू को एक स कस्तूरी मेथी और गरम di डालें देखिए पानी दनाए प्लम ठयार बार प्लम प्रेटर पच यह देखिए अल सकोड़ को मिरच के में रो के शुटिया बहुत है यह दिखिए इसे उपर कर्षास के मदं कर दोंगे Av tort फियर बेश्ए में दिखिए नियुकर से लिएका यह स जरूर बना कर खाईएगा आप भी और फिर एक साइड पर मैंने तील गर्म होने के लिए रख दिया लीजिए बहुत अच्छा रंग आएगा इनका ये दिखिए कितना अच्छा कलर आ रहा है बारिश का मोसम हो और ये पकोड़े ना बने ऐसा हो यह नहीं सकता ये देखिए बनकर हो गई त्यार आप भी जरूर बनाएगा जरूर खाईएगा ये आप साथ म्योनिस के साथ वाइट साथ किसी के साथ भी खा सकते हो ये देखिए कैसे आ रही है बाहर अगर आप मेरे चैन मेरा मिशन आपको सिर्फ असान चीज़े सखाने का है प्लीज मुझे सब्सक्राइब कीजिए ये